आपको बचों कहें यह चार स्टेटमेंट्स दे रखी हैं आपको बताना है इनमेंसे कौन सी स्टेटमेंट्स सही है तो स्टेटमेंट वन कुछ इस तरह से है investments in shares are excluded from cash and cash equivalents यानि investment in shares को cash and cash equivalents से दूर रखा जाता है unless they are in substance cash equivalents यानि कि अगर वो इसी purpose से acquire करे गई है कि इनके तुरंधी बेचना है चीक है न बच्चों तो ऐसे में वो आपके जो है cash equivalents कहला सकती है इसका यह मतलब है लेकिन तभी जब वो उनका जो है उनको आपको बेचना है या उनको रिलाइस करना है विदिन शॉर्ट पिरिड ऑफ टाइम ठीक है याट एनी टाइम आप उनको बेच सकते हैं ठीक है without any significant fall in their values तो वो cash and cash equivalents कहला सकती है तो नॉर्मली वो गया करते हैं बच्चो cash and cash equivalents में नहीं आता investment shares उसको investment in non current investment मानते हैं आम तोर पे और वो investing activities में शो किया रहता है cash and cash equivalents में शो नहीं किया रहता तो इनकी बात बच्चो यहाँ पर बिल्कुल सही है यह correct statement है यह cash and cash equivalents तभी आएगा जब यह तुरंथ ही बेचने हो ठीक है या उनके जो realization data हो नजदीक आ चुकी हो लिए बच्चो statement B में काया है कि short term marketable securities जो है जो जल्दी से ही cash में convert हो जाती है उन्हें cash and cash equivalents treat नहीं किया जाता तो बच्चो यह statement बिल्कुल wrong है तो कि short term marketable securities जिरे आप readily convert कर सकते हैं cash में तो उनको तो कहना चाहिए cash and cash equivalents तो यह statement wrong है बच्चो ठीक है तीसरे पर आज़ेगे statement पर in case of financial enterprises interest received and dividend received investing activities है तो बच्चो चली मैं पहले पूरा पढ़ दिता हूं फिर पूरा ही explain करूंगा while dividend paid and interest paid operating activities है तो बच्चो इन्होंने किसकी बात करी interest received की dividend received की dividend paid की और interest paid की तो बच्चो financial enterprises के लिए यह यह और यह यह तीनों ही operating activities होती है ठीक है इन्होंने केवल जो है interest paid को और dividend paid को operating के रखा है ठीक है बच्चो इन चारों में से केवल एक ही इन्होंने operating कहा है जबकि तीन थे operating equities यह भी यह और यह भी लेकिन dividend paid चाहे कैसा भी enterprise हो चाहे financial enterprise हो चाहे non-financial enterprise हो यह सभी के लिए financing equity है तो यह statement भी बच्चो बिल्कुल गलत है ठीक है बच्चो तो it is also a wrong statement last है कि provision for tax made during the year should be classified as an outflow from operating activities यानि कि जो provision for tax बनाया गया है during the year यह रखे बच्चो यह नोंने यह नहीं कि pay किया गया है उने कहाँ बनाया गया है living in the year उसको classify करना चाहिए as outflow ठीक है बच्चो तो बच्चो पर जब्रोटेक्स made during the year outflow नहीं होता प्रोटेक्स paid during the year outflow होता है क्या होता है बच्चो प्रवजटेक्स paid during the year यह made है तो ये भी एक wrong statement है तो आप देख सकते हैं बच्चो केवल पहला statement ही ऐसा है जो सही है वैसे पहले को पैचानना थोड़ा hard था तो आप इसे एक काम कर सकते हैं अगर पहले बागी सारे पढ़ेंगे तो आपको साफ नजर आ रहा है वो wrong है तो understood है एक तो सही है तो फिर वो सही होना चाहिए था और कौन सा होता है ना बच्चो तो क्योंकर रिस तरह से भी ट्रेक लगा के आप सही चीज़ पैचान सकते हैं अगर वो सही पैचान में दिक्कत आ रहे है तो गलत को पैचानना शुरू कर दीजिए ठीक है सही आपने आप मिल जाएगा क्लियर बच्च आगे सुने मेरी बात